पठान के लिए सलमान खाननेनहीं ली कोई फीसबॉलिवुड एक्टर शाहरुख खान साल 2023 में चार साल बाद पर्दे पर वापसी कर रहे हैं। 25 जनवरी को उनकी पठान रिलीज होगी। इसमें उनके अपोजिट दीपिका पादुकोण और जॉन अब्राहम नजर आएंगे। सिद्धार्थ आनंद की डायरेक्ट की इस मूवी का फैस बेसब्री से इंतजार कर रहे हैं। हालांकि इसका पहला गाना बेशर्म रंग रिलीज हुआ है, जिसकी जमकर आलोचना हो रही है। उसमें ऐक्ट्रेस के आउटफिट से लेकर उनके डांस के बारे में बहुत कुछ नेगेटिव कहा जा रहा है। लेकिन क्या आप ये जानते हैं कि इस फिल्म को करने के लिए कलाकारों ने कितनी फीस ली है? शाहरुख खान का पठान में लुक अलग है। लंबे बाल और छह पैक्स एब्स बॉडी के साथ वह पर्दे पर अपनी जवानी दोबारा से जीने जा रहे हैं। अपने किरदार में फिट होने के लिए एक्टर ने जहां खूब पसीना बहाया है, वहीं उन्होंने प्रोड्यूसर से भी अच्छा खासा मेहनताना लिया है। दीपिका पादुकोण का इस मूवी में क्या रोल है, ये तो आने वाला वक्त ही बताएगा, लेकिन ये गाना खूब चर्चा में है। बिकिनी में डांस मूव्स कर सबको दंग कर देने वाली दीपिका पादुकोण ने इस फिल्म के लिए 15 करोड़ रुपए चार्ज किए हैं। अपने एक्शन से फैंस का दिल जीतने वाले जॉन अब्राहम भी पठान में दिखाई देंगे। वो इस मूवी में कॉप या एजेंट का रोल निभा रहे हैं। उन्होंने इसमें दमदार अभिनय करने के लिए 20 करोड़ रुपए लिए हैं। सुपरस्टार सलमान खान ने इस मूवी में स्पेशल अपीयरेंस दिया है। उनका केमियो रोल है, जिसकी चर्चा जोरों शोरों से हो रही है। मीडिया रिपोर्ट्स के मुताबिक भाईजान ने केमियो के लिए एक नया पैसा नहीं लिया है। उन्होंने अपने हिस्से की शूटिंग यशराज स्टूडियो में की है। शाहरुख के साथ फिल्म में आशुतोष राणा भी नजर आएंगे। इसमें ये रॉ एजेंट की भूमिका निभा रहे हैं। इन्होंने इस मूवी के लिए कितना चार्ज किया है, इसका खुलासा नहीं किया गया है। वहीं सूत्रों के मुताबिक पठान बने शाहरुख खान ने इस फिल्म के लिए 100 करोड़ रुपए चार्ज किए हैं, तो फिल्म को डायरेक्ट कर रहे सिद्धार्थ आनंद ने 6 करोड़ रुपए इस फिल्म के लिए लिए हैं। सिद्धार्थ आनंद ने बैंग बैंग और वॉर जैसी फिल्में बनाई हैं।